हेलो एवरीवन, नमस्कार। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Air India को लेकर। रिसेंटली अनाउंसमेंट हुई है कि टाटा ग्रुप ने Air India को परचेज कर लिया और उसके जस्ट बाद अगर आप देखेंगे tweet किया गया Ratan Tata ग्रुप के द्वारा, welcome back Air India. Welcome back का क्या मतलब है, इसके क्या मायने हैं और Air India को सरकार ने क्यों सेल किया और क्या ये सेल करने से Air India जो स्ट्रगल कर रही थी क्या वो दूर हो जाएंगे, अगले दो तीन मिनट में इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये welcome back इसलिए किया गया क्योंकि 1932 में JRD Tata ग्रुप ने ही Air India को फाउंड किया था। बाद में 1953 में, अ, जो है गवर्नमेंट नेशनलाइजेशन जब किया तब इसको सरकारी एक एयर, एयर, एयरलाइन बना दिया था। बाद में अब वापस से 2021 में ये वापस चली गई है रत-, Ratan Tata ग्रुप के पास। सरकार ने इसको क्यों बेचा? क्योंकि कैश स्ट्रैप्ड एयरलाइन थी, यानी लगातार ये डेट के अंदर जा रही थी, कर्जा इसके ऊपर बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा था। इसको लेकर सरकार ने मिनिमम 12,000 करोड़ रुपए की, अ, एक बोली रखी, यानी बेस प्राइस रखा और उसके बाद 18,000 करोड़ रुपए में टोटल जो अमाउंट थी उस पर Air India, Ratan Tata ग्रुप ने Air India को परचेज कर लिया है। इसके अलावा आप इस पर्टिकुलर टॉपिक पर क्या सोचते हैं आप ज़रूर नीचे मेंशन करना। टाटा ग्रुप की तरफ से बोला गया कि ये great news है। इस एक्विजिशन को great news इसलिए बोलते हैं क्योंकि इंडस्ट्रियलिस्ट ने एक्सप्रेस किया है कि ये, अ, जो सेल हुई है, खरीद जो हुई है, यानी सरकार ने जो सेल करी और टाटा ग्रुप ने जो खरीद करी है, इसमें एक, अ, एक स्ट्रॉन्ग मैसेज गया है मार्केट अपॉर्चुनिटीज़ को लेकर, खासकर aviation industry के अंदर टाटा ग्रुप की प्रेजेंस को लेकर। हालांकि ये मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, welcome back word का अगेन मतलब है 1932 में ओन करता था टाटा ग्रुप, 1953 में सेल किया, सेल कह सकते हैं या फिर नेशनलाइजेशन हुआ, इसका राष्ट्रीयकरण हो गया प्राइवेट इंडस्ट्री का, और बाद में 2021 के अंदर सरकार ने इसको वापस से सेल कर दिया एक बोली के द्वारा, जिसमें, अ, टाटा ग्रुप ने हाईएस्ट बिड लगाया और वो इसको जीत चुका है। ठीक है, इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें देखेंगे, इसमें कुछ, कुछ सिलेक्टेड बातें लिखी गई है। पहली बात तो ये इमोशनल नोट, नोट में उन्होंने लिखा कि, अ, अगेन हम, अ, हमको ये लीडरशिप मिली है Air India की और हम एक तरीके से इमोशनल एक मैसेज भेजा। इसमें ये भी बोला कि हम ये चाहते हैं कि एक जो, अ, रेपुटेशन थी Air India की फिर से वो गेन करे। दूसरा, ये बहुत प्रेस्टी-, अ, प्रेस्टिजियस एयरलाइन है दुनिया के अंदर, यानी एक जानी मानी एक, अ, एक एयरलाइंस है और उसको हम लोग फिर से वो रेपुटेशन गेन करें, इस तरीके से काम करना चाहेंगे। उनके अलावा ये बोला गया कि टाटाज़ के पास ये अपॉर्चुनिटी आई है कि उसकी इमेज को, रेपुटेशन को जो पहले इंजॉय करती थी कई सालों में, वो फिर से इंजॉय करें। इसके अलावा यहाँ पर ये बोला गया कि इस पूरी, अ, बिड से, पूरी विक्ट्री से जो परचेज उन्होंने करी उससे वो बहुत ज़्यादा खुश हैं, राइट। इसके अलावा सरकार ने रिसेंट जो पॉलिसी अपनाई थी इसको लेकर, सरकार की जो रिसेंट पॉलिसी थी Air India को लेकर कि केवल सेलेक्टेड इंडस्ट्री ही प्राइवेट सेक्टर की इसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकती है इस पॉलिसी को लेकर। और इसमें जो एक बिड का प्रोसेस होता है, फाइनली उन्होंने ये बिड जीती 18,000 करोड़ रुपए में।
यहाँ पर TATA Sons के जो चेयरमैन हैं एन चंद्रशेखरन, उन्होंने बोला कि ये रेयर प्रिविलेज है इस ग्रुप के लिए और ये ऑपरेट करेंगे इंडिया की फ्लैग बीरर एयरलाइन, यानी जिस एयरलाइन पर भारत का ध्वज लगा होगा, भारत का फ्लैग होगा, उसको ये होस्ट करेंगे, उसको जो है ये कहीं ना कहीं ऑपरेट करने वाले हैं। ये हिस्टोरिक मोमेंट है टाटा ग्रुप के लिए और इस जो कंट्री की फ्लैग बीरर एयरलाइन को होस्ट करेंगे, ऑपरेट करेंगे, ठीक है। ये अपने आप में एक प्राउड मोमेंट भी है और हर भारतीय को वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी प्रोवाइड करना अब ये टाटा ग्रुप का एम होने वाला है। तो गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि ये विन जो है Air India की टाटा ग्रुप ने जीती है। 68 ईयर पहले 1953 में इसको नेशनलाइजेशन किया था। Maharaja going back to founder ये मेंशन किया गया कि क्योंकि महाराजा का आपको लोगो नज़र आएगा Air India के ऊपर या Air India के पास आपको ज़रूर देखा होगा। तो Maharaja going back to the exactly founder exactly 68 year after 1953 जब सरकार ने इसका नेशनलाइजेशन किया गया था। हालांकि स्पाइस जेट के जो फाउंडर अजय सिंह, उन्होंने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था, बट TATA Sons क्योंकि एक बड़ी कंपनी है तो उन्होंने इसमें ज़्यादा बोली लगा के इसको परचेज कर लिया है, राइट। तो ये छोटी सी एक न्यूज़ थी। अब इसको लेकर बहुत ज़्यादा डिबेट हो सकता है, क्या सरकार को प्राइवेट निजीकरण करना चाहिए या प्राइवेटाइजेशन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, उन सब चीज़ों को लेकर डिबेट अपनी जगह। बट क्योंकि ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा आप बोलेंगे डेट ट्रैप में फंस रही थी और कर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, तो सरकार के पास बहुत ज़्यादा ऑप्शन थे नहीं इसको लेकर, ये इन्होंने सेल कर दी 18,000 करोड़ रुपये में, राइट। तो अब आप इसके बारे में क्या सोचते हैं ज़रूर मेंशन करिए, आपका ओपिनियन क्या है कि एक सेल गवर्नमेंट को इस तरीके से करनी चाहिए, स्ट्रेटजिक सेल या ऐसी कंपनी जो बहुत ज़्यादा लॉस में चल रही है उनको लेकर क्या सरकार को इस तरह की पॉलिसी को फॉलो करना चाहिए, आप ज़रूर नीचे कमेंट करिए। थैंक यू ऑल, जय हिंद।